इसको W W W world wide web, हर वेबसाइट के सामने डब्ल्यू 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 आता है, ध्यान रखिएगा। और उसके बाद इसका एक सिंपल नाम, इतना बड़ा बोलना तो बार बार पॉसिबल नहीं है, तो इसको वेब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेब। है क्या ये? ये है कलेक्शन इंफॉर्मेशन का, यानी कि जानकारियों का अथाह सागर है, वेयर हाउस है, भंडार है। और हम इंटरनेट के ज़रिए, डेटा के ज़रिए इस वेब से सारी जानकारी निकाल सकते हैं और बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि पेजेस हैं, जैसे मैं आपको एक बताऊं, माय ये first dot H T M L, ये एक पेज है। तो ये जो पेज होता है इसको वेब पेज कहते हैं। अब मान लीजिए हमने कोई वेबसाइट ओपन की, वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगी, अब उसको क्लिक करेंगे वो दूसरे पेज पे ले जाएगा, यानी कि हाइपर टेक्सटिंग टेक्सटिंग हो गई। लेकिन ये दोनों ही, ये first dot H T M L है, ये second dot H T M L है, ये वाला। तो ऐसे कलेक्शन है बहुत सारे वेब पेजेस का, या कहें कि हाइपर टेक्स्ट फाइल्स का, जो पूरे विश्व में अलग-अलग कंप्यूटर्स पर रखी हुई हैं। और हर एक कंप्यूटर का एक नाम होता है जिसको हम एड्रेस कहते हैं, जिस एड्रेस से हम उसे एक्सेस करेंगे। और कोई भी आजकल के ज़माने में जितने भी सब्जेक्ट हैं उसमें कहीं ना कहीं आपको जानकारी मिल जाएगी। आप कुछ भी गूगल पे टाइप करिए या सर्च करिए, आपको अपनी जानकारी मिल जाती है। यूट्यूब पे सर्च करिए, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं आजकल। तो लोग इस इन जानकारियों का इस्तेमाल भी करते हैं और इसको आगे भी बढ़ाते हैं, शेयर भी करते हैं। तो world wide web में तीन चीज़ें हैं। पहला, जैसे मैंने बताया कि first dot H T M L, तो इसको हम क्या कह रहे हैं? इसको कह रहे हैं वेब पेज। क्या कहेंगे? Web page. अभी जो वेब पेज है ये स्पेशल डॉक्यूमेंट है। इसको अगर आप टेक्स्ट में खोलेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई देगा एच टी एम एल, फिर यहाँ पर आपका एच टी एम एल बंद होगा, फिर इसकी बॉडी शुरू होगी, इसके अंदर बहुत सारा कंटेंट लिखा होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, और बॉडी बंद होगी। फिर उसके बाद एच टी एम एल नहीं, एच टी एम एल यहाँ नहीं बंद होगा, एच टी एम एल लास्ट में बंद होगा। ये बॉडी बंद, ये बॉडी बंद होगी और लास्ट में एच टी एम एल बंद हो जाएगा। तो ये सिंपल एक पेज दिखा रहा हूँ, अगर टेक्स्ट फाइल टेक्स्ट में खोलते हैं इसको तो ऐसे दिखाई देगा। तो अब इसका रीड करना है भाई, ये बॉडी के अंदर लिखा हुआ है या एच टी एम एल के नीचे जो लिखा हुआ है, ये जो शब्द लिखे हैं उनको कौन पढ़ेगा, उनको कौन समझेगा? उसके लिए हमें चाहिए वेब ब्राउज़र। तो ये एक सॉफ्टवेयर है, या इसे कहते हैं एप्लीकेशन है, या आपका एक प्रोग्राम है, एक ही बात है, जो इन वेब पेजों को पढ़ के समझेगा और आपके सामने उसी तरीके से पेश करेगा जिस तरीके से इस पेज को बनाया गया है, जिसने भी बनाया है, जो पेज बनाया गया है ना, किसी ने यहाँ इमेज डाल दी होगी, किसी ने यहाँ वीडियो डाल दिया होगा, किसी ने यहाँ पर कॉन्टैक्ट डाला होगा, किसी ने यहाँ पर शॉपिंग डाली होगी। तो उसको पढ़ने के लिए, उसको समझने के लिए वेब ब्राउजर चाहिए एक्सेस करने के लिए। उसके बाद आपका ये वेब ब्राउजर हो गया और यहाँ पर वेब पेजेस हो गए, ये कहीं ना कहीं रखे होंगे किसी एड्रेस पे। इनके बीच में कम्युनिकेशन भी तो होना है, वेब पेज को लाना भी है, और अगर कोई इन्फॉर्मेशन वेब पेज को भेजनी है तो यहाँ से भेजनी भी है। तो इन्फॉर्मेशन का आदान प्रदान भी होना चाहिए, कम्युनिकेशन भी होना चाहिए, है ना। तो वेब पेज होता क्या है? वेब पेज एक।